नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूँ अपने सभी प्रिय दर्शकों का। हम बात करने वाले हैं साप्ताहिक राशिफल की। 8 तारीख से लेकर 14 तारीख के मध्य का समय आप सभी राशि वालों के लिए कैसा बीतेगा, यह जानकारी चंद्र राशि और नाम राशि पर आधारित होगी। आइए शुभारंभ करते हैं राशिफल का और जल्दी से जानते हैं आने वाले वक्त की जानकारी। वीडियो के अंत में कुछ उपाय भी बताऊंगा, कुछ महत्वपूर्ण बातें भी बताऊंगा जिसको जानना आपके लिए आवश्यक होगा। तो आइए शुभारंभ करते हैं। इस सप्ताह में आपका जन्मदिन है, शादी की सालगिरह है, तो ढेरों ढेरों शुभकामनाएं और अपना प्यार चैनल को ऐसे ही देते रहिए। चैनल से जुड़िए, सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन के बटन को दबाइए और अपनी राय लिखिए और कमेंट बॉक्स में एक चीज़ जरूर लिख दीजिएगा, ओम नमः शिवाय, ताकि भगवान भोलेनाथ की कृपा हम पर बनी रहे, क्योंकि ये महीना भोलेनाथ का है। तो आइए बात करते हैं आपकी राशि की। सप्ताह के आरंभ में आपके वैवाहिक जीवन में आनंद बना रहेगा, लेकिन आपको इस समय में अपने जीवन साथी की सेहत पर खर्चा करना पड़ सकता है, तो आनंद में सेहत को मत भूल जाइएगा। जीवन साथी की दोस्ताना सलाह आपके लिए फायदेमंद होगी। आप अपने अनियंत्रित खर्चों को नियंत्रण में कर पाने में सफल रहेंगे। सप्ताह के मध्य भाग में आपको कुछ निराशा का अनुभव हो सकता है, क्योंकि कुछ कामों में आप जैसी सफलता चाहते थे शायद वैसी सफलता न मिले, तो हो सकता है कि आप थोड़े निराश हो जाएं। तो थोड़ा सा धैर्य रखिएगा और काम करते रहिएगा। अपने दैनिक कार्य, जो आपके घर के छोटे बड़े काम हैं, बाहर के छोटे बड़े काम हैं, काम के सिलसिले में जो काम आप करते हैं, उनमें कठिनाइयों का सामना करना पड़ सकता है। भावनात्मक संबंधों में यानी दिल से जुड़े हुए रिश्तों में थोड़ी कठिनाई आ सकती है या स्वभाव में चिड़चिड़ापन आ सकता है। मुश्किल समय में आपको धैर्य नहीं खोना है। इस समय में आपको वक्त को सही करने के लिए जो साधन अपना सकते हैं उनको अपनाना है। शेष जो बाकी बचेंगे सप्ताह के अंतिम दिन, वहाँ पर संभावनाएं हैं कि आप धीमे-धीमे असफलताओं पर काबू पा लेंगे। आपके पिता का साथ और समर्थन और उनकी सलाह से आप मुसीबतों से लड़ लेंगे और आपका आत्मविश्वास एक बार फिर से जागेगा। बच्चे पढ़ाई लिखाई में पुनः अपना इंटरेस्ट जागृत कर पाएंगे। 8 तारीख को रचना रचनात्मक प्रतिभा के बल पर असंभव कार्य भी आप संभव कर लेंगे। प्रेम संबंधों में आपको सफलता मिलती दिखाई पड़ रही है। 9 से 11 फरवरी के बीच में आपको आपके खिलाफ कोई साजिश हो सकती है, कोई षड्यंत्र हो सकता है, आपको नीचा दिखाने की कोशिश हो सकती है, आपका मूड ऑफ होगा। पति पत्नी और परिवार के लोगों के बीच में गलतफहमियां पैदा हो सकती हैं, पारिवारिक कलह कलेश हो सकता है, आपकी बदनामी हो सकती है, आप पे कोई झूठा सच्चा आरोप लग सकता है।
बारह और तेरह फरवरी को ग्रह स्थिति कुछ परिवर्तन करेंगी। आर्थिक स्थिति धीमे धीमे बेहतर होगी। व्यापार में आजीविका को लेकर जो चल रही थी समस्याएँ वो धीमे धीमे खत्म होने लगेंगी। चौदह तारीख को आपको सरकारी काम में सहायता मिलेगी, अटके हुए काम पूरे हो जाएँगे और त्रि तीव्र जो आपकी पैसा कमाने की इच्छा थी वो फिर से जागृत हो जाएगी। धन धीमे धीमे आना शुरू हो जाएगा। तो कुल मिलाकर मिला जुला रहेगा आपके लिए कुंभ राशि वालों के लिए ये आने वाला सप्ताह। आठ फरवरी की बात करें तो अविवाहित लोगों को विवाह के प्रस्ताव प्राप्त होंगे, प्रेमी प्रेमिका को मिलने का अवसर प्राप्त होगा, कोई व्यापारिक साझेदारी, व्यापारिक पार्टनरशिप हो सकती है, कोर्ट कचहरी के मामले में शुभ परिणाम प्राप्त होंगे, जीवन साथी से आपके संबंध बहुत बेहतर रहेंगे, धन प्राप्ति के योग बन रहे हैं। हाँ, जीवन साथी की या अपने घर की महिलाओं की सेहत का ख्याल रखिएगा। आप साहसी होंगे, आपका जो धन प्राप्ति का रास्ता है वो आसान होगा। विद्यार्थियों को अच्छे रिजल्ट मिलेंगे पढ़ाई लिखाई में और उनके प्रयास भी सफल रहेंगे। स्वास्थ्य के प्रति सावधान बने रहें। नौ फरवरी की बात करते हैं, आप बहुत दिनों से रुके हुए धन को प्राप्त कर पाएँगे। सट्टेबाजी, शेयर मार्केट में धन का निवेश करने के लिए समय शुभ है, आपको छोटा छोटा लाभ होगा। जरूरतमंद लोगों की सहायता करें, गाड़ी वाहन चलाते समय सावधानी रखें, कोई दुर्घटना घटित हो सकती है। भावुकतावश जल्दबाजी में कोई भी फैसला ना लें, आपको आपके बच्चों का साथ और सहयोग प्राप्त होगा। दस फरवरी 2023 की बात करें, वाहन चलाते समय, सड़क पर चलते समय, हर कार्य को करते समय सावधानी रखें। आज का दिन धन, आज का दिन धन का निवेश करने के लिए इतना शुभ नहीं है। सोच समझकर पैसे का इन्वेस्टमेंट करें, सोच समझकर लेन देन करें, खर्च करें, वाद विवाद से बचें। अशुभ समाचार मिलने से निराशा हो सकती है। प्रेम संबंध में आज का दिन सामान्य रहेगा। ग्यारह फरवरी 2023 की बात करें तो आज थोड़ा सा उदास महसूस कर सकते हैं, काम में रुकावटें आएँगी, गाड़ी वाहन चलाते समय सावधानी रखें, सट्टेबाजी में धन का निवेश किया जा सकता है, जीवन साथी से वैचारिक मतभेद हो सकते हैं, वाद विवाद बढ़ सकता है, पारिवारिक कलह कलेश बढ़ सकती है, जिनको आप चाहते हैं उनसे तनाव हो सकता है और अपनी भाषा का संतुलन बनाए रखें वरना अनावश्यक समस्याएँ बढ़ेंगी। बारह फरवरी की बात करें, यह दिन आपके लिए शुभ रहेगा। आप उम्मीद से अधिक धन कमाएँगे, भाग्य का निरंतर साथ मिलेगा, आपके जीवन साथी से रिश्ते बिगड़ सकते हैं, इसलिए सावधान रहिएगा। अपने भविष्य, आपके भविष्य में कोई कड़वाहट ना हो, इसलिए आज कोई गलती ना करें। धैर्य धरते हुए काम आगे बढ़ाएँ। संतान की ओर से शुभ समाचार मिल सकते हैं, उन्हें पुरस्कार मिल सकता है। स्वास्थ्य सामान्य रहेगा, लेकिन मानसिक परेशानियाँ बनी रहेंगी। तेरह फरवरी 2023 की बात करें तो आप किसी धार्मिक गतिविधि में शामिल होंगे। बच्चों का साथ और सहयोग आपके हृदय को प्रसन्नता से भर देगा। बच्चों की पढ़ाई लिखाई संतोषजनक रहेगी। प्रेम संबंध सौभाग्यदायक रहेंगे। जीवन साथी से लगाव बना रहेगा। स्वास्थ्य सामान्य रहेगा। व्यापारियों का नया व्यापार शुरू होने का अच्छा दिन है। चौदह फरवरी की बात करें तो आपकी कार्य स्थिति अब बहुत बेहतर होगी, चिंताओं से मुक्ति मिल चुकी होगी, पिता के स्वास्थ्य में सुधार होगा, पिता के द्वारा मिली हुई सही सलाह से आपके काम बन जाएँगे, आपको सभी का सहयोग मिलेगा। पुराने दिन बीत गए, अब नए दिन आए हैं। विद्यार्थी अध्ययन कार्य में एकाग्रचित होंगे। जीवन साथी की तरक्की होगी, जीवन साथी को कोई नई नौकरी लग सकती है, नया काम बन सकता है। आप अपने कार्यों में व्यस्त रहेंगे, जीवन साथी के साथ अच्छा वक्त बिताएंगे। तो कुल मिलाकर कुंभ राशि वालों के लिए ये आने वाला सप्ताह 60% शुभ परिणाम लेकर आ रहा है। 4 नंबर लकी रहेगा और आप सभी लोग ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप जरूर करते रहिएगा, क्योंकि शिवरात्रि आ रही है तो शिवरात्रि में भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए अभी से तैयारी शुरू कर दीजिए। और अब जानते हैं कौन से हैं वो महा उपाय जो हमारे जीवन को और अच्छा बना सकते हैं इस आने वाले सप्ताह में। उपाय क्या होते हैं? उपाय वो होते हैं जो हमें मुसीबतों से बचाते हैं और उपाय करने से हमारा जीवन सुखी हो जाता है और हमारी परेशानियां कम हो जाती हैं। उपाय सच्चे मन से करने चाहिए, सही तरीके से करने चाहिए, तभी वो रिजल्ट देते हैं। तो सबसे पहले आप इस आने वाले सप्ताह में सबसे सरल उपाय है जिसमें कोई गलती होने का चांस ही ना हो। तो सबसे पहला काम आपको ये करना है कि सुबह उठिए और ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते हुए, ओम का उच्चारण करते हुए योग प्राणायाम करिए, यानी एक्सरसाइज करिए। कहते हैं माया बाद में काम आएगी, तन पहले काम आएगा। तो एक हमारे गुरुजी ने एक लाइन बोली थी, मैं आपको सुनाता हूँ, शायद आपको अच्छी लगे। नाशवान संसार की तृष्णा मुझे सता रही, बुद्धि को निर्मल बना दो आयु बीती जा रही। ये जो संसार है ये खत्म हो जाएगा, इसकी चीज़ों को पाने के लिए हम अपनी सेहत को खराब करते चले जा रहे हैं और बुद्धि जो है वो भ्रष्ट होती चली जा रही है। तो नाशवान संसार की तृष्णा मुझे सता रही, बुद्धि को निर्मल बना दो आयु बीती जा रही। स्वर्ण आश्रम धर्म का पालन करूं मैं सर्वदा, नाथ दो आशीष मुझको ईश भक्ति दो सदा। तो हमें ईश्वर की भक्ति में भी मन लगाना चाहिए। कहने का मतलब यह है कि फालतू के पिज़्ज़ा बर्गर खाकर अपनी बुद्धि को भ्रष्ट मत करिए, अपने माँ के हाथ की बनी हुई दाल रोटी भी खाइए, जीवन सुखी हो जाएगा। ये भी छोटे-छोटे उपाय हैं कि परिवार वालों के साथ वक्त बिताना, उनके साथ हंसना खेलना। आपको शायद पता नहीं होगा, परिवार का हर सदस्य आपके लिए ग्रह के रूप में है। जब आप उनके साथ हंसेंगे, घूमेंगे फिरेंगे तो आपके ग्रह भी मजबूत होंगे। तो परिवार के साथ वक्त बिताइए, बढ़िया खाइए, बढ़िया पीजिए, ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करिए। शाम को मंदिर जाकर, शाम को मंदिर जाकर हनुमान चालीसा का पाठ कर लीजिए और जब मन करे गाड़ी में बैठे बैठे हनुमान चालीसा सुनते जाइए। महामृत्युंजय मंत्र का जाप भी कई लोग कर सकते हैं, लेकिन मंदिर जाकर इतना ध्यान रखिएगा। हनुमान चालीसा आप कहीं भी पढ़ सकते हैं, उसके लिए कोई ऐसा खास नियम नहीं है। आप घर में, ऑफिस में कहीं भी पढ़ सकते हैं। और इतना कर लीजिए, हर सप्ताह आपके लिए अच्छा होगा। और अगर आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं, बहुत बहुत ज़्यादा परेशान हैं, कष्ट कम ही नहीं हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा परेशानी है, तो फिर एक काम करिएगा, कुछ बादाम, कुछ बादाम जो होते हैं छिलके समेत, एक होता है गिरी मतलब छिलका निकला हुआ और एक होता है छिलके समेत, उन बादामों को आप डाल दीजिए किसी गंदे नाले में, पांच बादाम, आपका काम हो जाएगा। और इसके अलावा अगर आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं, आपने सौ उपाय किए और आपका जीवन कष्ट में बना हुआ है, तो मैं आपको दे रहा हूँ एक लाजवर्त पत्थर। ये पत्थर लॉकेट या अंगूठी के रूप में मिलेगा आपको और ये लाजवर्त पत्थर 10 से 12 कैरेट का होगा, तो इसे हर महिला पुरुष पहन सकता है। ये पत्थर शनि, राहु, केतु के अशुभ प्रभावों को कम करेगा और आपके जीवन में सुख और समृद्धि लेकर आएगा। ये पत्थर चमत्कारिक पत्थर है। इस पत्थर पे आप समझ लीजिए ईश्वर का आशीर्वाद है। ये पत्थर जो है राजा महाराजा पहनते थे, इससे महल बनवाते थे। आपके जीवन में किसी भी प्रकार का कष्ट, तंत्र, मंत्र, जादू, टोना, बुरी नज़र, ग्रहों का डिसबैलेंस होना और शनि राहु केतु की गड़बड़ी होना, काम में मन नहीं लगना, आलस आना और खूब सारे गुप्त शत्रुओं का बढ़ जाना अगर हो रहा है तो आप इस पत्थर को धारण कर सकते हैं गले में या अंगूठी में, और आप देखिए आपको बहुत अच्छे परिणाम मिलेंगे। और इस रत्न की जो कीमत है वो है अठारह सौ रुपये, एक हज़ार आठ सौ रुपये। ये आपको पंच धातु में मढ़ा हुआ मिलेगा, चाहे लॉकेट लें चाहे अंगूठी लें। और इसका कोड है एल एट, एल आठ लिखकर आपको भेजना होगा। पहनिए और जीवन को सुखी बनाइए। नमस्कार।